आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है जैसे कि आप लोग लगातार कमेंड कर रहे हैं चाहिए वो यूट्यूब हो या टेलिगराम पे हो कि सर थर्ड काउंसलिंग का कोई नोटिस आया क्या क्या थर्राउंड काउंसलिंग होगा या नहीं होगा कुछ लोग क सब्सक्राइब करेंगे तो आपको पता है रेगुलर जो हमारे चैनल में बीड या फिर जानकरी दी जाती है जैसे कि आप सभी को पता है हाला कि कुछ दिनों से वीडियो नहीं बना पा रहा हूं हाला कि मेरे घर में काम चाहरा था ठीक है तो देखिए कोशन यह है क्या थर्ड राउंड और कांसलिंग होगा और कुछ लोग कंडिडेट कहे रहे हैं कि नहीं होगा सर अगर नहीं होगा तो डाइरेक्ट ऑपन यह थे उनको भी अपरचुनिटी दिया गया था सेकंड रॉड कांसलिंग में कि आप जो है कॉलेज चेंज कर सकते हैं और हला कि वह लोग कि होंगे और जिनका भी नाम अलाट में चेंज होगा तो हाला कि वह ट्रांसफर होगा है ना और ट्रांसफर होगा उस वज़े से ज यह से भी ऐसा करेगी नहीं अगर वह ऐसा करता है तो उनके लॉस है कैसे लॉस है उनको फिर से पेमेट नहीं करना पड़ेगा अप डायरेक्क को लेज जाके अर्मिसन लेज पाओगे ठीक है ऐसा होगा लेकिन जिसी सी वोट को तो कमाना है ना तो इसलिए वह थर्ट रां of counseling होगा फिर open counseling होगा I hope आपको अभी तक पता चल गया कि counseling process कहां तक चलेगी यानि special round of counseling तक चलेगा उसके बाद भी अगर sit खाली रहता है तो open counseling होगा ठीक है जिसको direct admission कहते हैं हम लोग ठीक है अगर आप open counseling को नहीं समझ पा है तो ठीक है अभी देखिए यह देखिए जैसा कि मैंने आपको पताया जिसे कोई जो पूरी तरह से जो government sit सभी को मिलता नहीं है है ना और कुछ लोग डर से भी डालते नहीं और डालते नहीं उसका होता नहीं है लेकिन जेनरली यह सेंडर में pure government का ही मैं बात नहीं कर रहा हूं सेमी गवर्रमिट भी है ठीक ना जैसे के सेलेंट धनबाद ऐसे जितने भी है Sae government उसका भी बात कर रहा हूं अगर आप प्यूर्ट कह रहे हैं तो साइधी मतलब सीट बचा रहे दो चार सीट बचा रहे हैंना लेकिन उतना ज़्यदा सीट नहीं बचा रहता है जैसे कि हजारी बाग इस वार तो बहुत लोग चेंज की हैं कॉलेज क्योंकि आपको पता है फर्स्ट रांड ओप कांसलिंग में हजारी बाग वाला दिया नहीं तो देखी कांसलिंग अभी तक आपका इसलिए नहीं आया है क्योंकि तேरा तरक तक चला बेट सेकंड रावन का क्योंकि एड़ाया गया था इसलिए आप लोग को एक सप्ता तक वेट करना पड़ेगा एक सप्ता यानि आज है 50 तरिक न तो आप लोग 20 तारिक तक आप लोगा जो नोटिस जारी कर देगा हाला कि इससे पहरे जारी कर सकता है कल पर सुकंदरी लेकिन मानगे चलिए वीयस तारिक तक हला कि मैं वीस तारिक की क्यों बोर रहा है इसका रिजिन है देखे दोस्तो बहुत लोगों का भी पैनिंग चर रहा है अबरी एगरिकल्चर का एक्जाम चल रहा है उसके बाद B.A.C. नर्सिंग, A.N.M. जे नेम नर्सिंग, पारामेडिकल ये सभी का एक्जाम ले रहा है बोर्ड और उसका आंसर की अभी तुरंद मतलब इतना जल्दी रख दिया है कि दो दिन बाद ही आंसर की हम लोग दे दे है तो इसलिए मैं आपको मान के चल रहा हूं कि 20 तरिक तक आपका जो है थर्ड राउंड अब कांसलिंग का नोटिस आ जाएगा कोई दिकत नहीं ठीक है लेकिन जनवर तक आपका एडमिसन प्रोसिस चला ही जाएगा अभी आप लोग कह रहे हैं जरूर कहेंगे ये कमेंड सकते हैं कि स्कॉल स्थिप का जो पोर्टल है वह खुल जाए हाला कि इसके वारे में विवाद चली रहा है रांची में अब देखिए क्या होता है उसके रिगारे में कोई अगर नोटिस आता है तो मैं आपको एक वीडियो बना के इंफोरमेशन जरूर दूंगा ठीक है तो